नमस्कार दोस्तों, मैं Yogesh biology with Yogesh में आपका स्वागत करता हूं। तो चलिए, जैसा कि हम एनवीएस के जो biology का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है उनको हम डिस्कशन के साथ सॉल्यूशन कर रहे हैं और पहला पार्ट में हम 50 क्वेश्चन कंप्लीट कर चुके हैं। आज हम सेकेंड पार्ट लेके आए हैं जिसमें हम सारे क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे। 50 क्वेश्चन ऑलरेडी कर चुके हैं। यदि आपने वो सेशन नहीं देखा है तो आप यहाँ पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस लिंक्स के द्वारा आप 50 क्वेश्चन का सॉल्यूशन आप देख सकते हैं। तो आज हम यहाँ पर 50 के बाद जो बाकी 50 क्वेश्चन यानी 100 क्वेश्चन जो होंगे वो हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए जो 51 क्वेश्चन है इसको थोड़ा सा जूम कर लेते हैं ताकि आपको और बेटर तरीके से दिखाई दे। ठीक है, चलिए पहला क्वेश्चन क्या है, which of the following are small molecular weight compound. यहाँ पे ये पूछ रहा है कि स्मॉल मॉलिक्यूलर वेट कंपाउंड कौन सा है, ठीक है, ये बताना है। तो यहाँ देखिए जितने भी अगर आप पॉलीसैकेराइड देखें तो ये कैसा है, ये मैक्रोमोलिक्यूल, प्रोटीन भी मैक्रोमोलिक्यूल, न्यूक्लिक एसिड भी मैक्रोमोलिक्यूल, माइक्रोमोलिक्यूल और मैक्रोमोलिक्यूल में अगर हम देखें तो जो लिपिड है ये बीच में आता है। लेकिन अगर हम इसको देखें तो इसका जो मॉलिक्यूलर वेट है तो उसको देखें तो ये बहुत ही कम देखने को, लेस देखने को मिलेगा, इसीलिए इसका जो मॉलिक्यूलर वेट होगा क्या होगा, स्मॉल मॉलिक्यूलर वेट। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, लिपिड is correct answer. ठीक है, इसके बाद फिर हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, attraction of water molecule to polar surface. देखो दो कॉन्सेप्ट मैंने बताए थे, वाटर ट्रांसपोर्टेशन वाला जो मैंने लेक्चर लिया था जिसमें एसेंट ऑफ सेफ यानी कि कोहेशन एडेशन थ्योरी, उसके बारे में मैंने उस लेक्चर में डिस्कस किया है। तो वहाँ पर मैंने बताया था कि जब वाटर के मॉलिक्यूल, जब वाटर के मॉलिक्यूल खुद अपने साथ में वाटर के मॉलिक्यूल के साथ, यानी कि वाटर का मॉलिक्यूल वाटर के मॉलिक्यूल के साथ में एक फोर्स के द्वारा आपस में बांध के रखा हुआ हो, उसको कहते हैं कोहेशन फोर्स। और यही वाटर के मॉलिक्यूल इस प्लांट के पोलर सब्सटेंस जिसको हम लिग्निन कहेंगे, जिसके द्वारा वाटर का ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है, जिसको हम क्या कहते हैं, जाइलम। तो जाइलम की जो दीवार है उसके साथ जो ये फोर्स या फिर अट्रैक्शन बनाएगा, इस फोर्स या अट्रैक्शन को हम क्या कहते हैं, एडेशन फोर्स। ठीक है, तो जब डिफरेंट मॉलिक्यूल के साथ अट्रैक्शन हो रहा हो, यानी कि इसके जाइलम की लिग्निन वॉल के साथ वाटर का अट्रैक्शन, तो उसको कहते हैं एडहेशन। ठीक है, और यहाँ पे यही पूछा है अट्रैक्शन ऑफ वाटर मॉलिक्यूल और साथ में पोलर सरफेस। पोलर सरफेस किसकी होगी, जाइलम की जो लिग्निन वॉल होगी उसके साथ। तो यहाँ पर क्या है, डिफरेंट मॉलिक्यूल है, और जब वाटर वाटर के बीच में होता है यानी एच टू ओ का एच टू ओ के साथ जो अट्रैक्शन फोर्स होता उसको हम क्या कहते हैं, इसको कहते हैं हम कोहेशन फोर्स। ठीक है, क्योंकि आपस में होता है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, अट्रैक्शन फोर्स। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is copper releasing IUD. ठीक है, तो यहाँ पर देखिए <clears throat> ये क्या है, कॉपर टी के बारे में पूछा गया है। ये एक तरह का ऐसा डिवाइस है जिससे कि क्या होता है, अनवांटेड प्रेगनेंसी नहीं होती है। तो यहाँ पर देखिए ये जो नाम लिखा हुआ है मल्टी लोड 375, तो अगर आप इसको देखेंगे तो इसका जो फुल फॉर्म पूरा नाम है इसको कहते हैं copper, copper T multi load 375। और ये क्या करता है, ये एक ऐसी डिवाइस है, ये कुछ इस तरीके से दिखाई देती है टी शेप की, ठीक है, इस तरीके से दिखाई देगी। ये मैं यहाँ पर डायग्राम बना रहा हूँ, इस टी शेप का स्ट्रक्चर रहेगा इसका। और इस डिवाइस में क्या होता है, चारों तरफ एक कॉपर की डिवाइस लगी होती है, ये वेजाइना के थ्रू इसको इंजेक्ट कर दिया जाता है जो कि अंदर जाके यूट्रस को कवर कर लेता है। और ये जो कॉपर है, ये कॉपर रिलीजिंग जो सब्सटेंस है, ये कॉपर रिलीज करेगा ताकि जो स्पर्म है वो उनकी मोर्टेलिटी क्या हो जाए, कम हो जाए, ताकि कोई फर्टिलाइजेशन ना हो पाए, ठीक है। और जो अनवांटेड जो प्रेगनेंसी है उससे क्या मिल सके, छुटकारा मिल सके, या फिर उस अनवांटेड प्रेगनेंसी के आ, कोई चांस ना हो, ठीक है। तो ये हो गया इसका करेक्ट आंसर। इसके बाद फिर हम बात करते हैं जोना पेलिसुडा इज फॉर्म्ड। देखो जो एग है, एग को अगर हम देखें तो एग के बाहर होता है कोरोना रेडिएटा, ठीक, उसके बाद फिर देखने को मिलता है अंदर की तरफ जोना पेलुसिडा, इसके बाद फिर जो उसकी एग मेम्ब्रेन होती है वो मिलती है और अंदर की तरफ क्या होता है उसका जेनेटिक कंटेंट। तो यहाँ पर ये पूछ रहा है कि फॉर्म होता है, कैसे होता है, कब होता है, ये फॉर्म्ड कब हो रहा है। तो मैं आपको बता दूं कि जब आ, हम ओव्यूलेशन का टाइम देखें तो उसमें सबसे पहले हम देखते हैं इनका गैमेटोजेनेसिस। तो उसमें अगर देखें ऊजेनेसिस की प्रोसेस में जो सेकेंडरी ऊसाइट होती है उसी वक्त ये जो जोना पेलुसिडा की जो लेयर है एग में ये फॉर्म हो जाती है। तो ठीक है, कहाँ पर होगी, secondary oocyte. The plant grown through micro propagation are called, ठीक, तो यहाँ पर ये बायोटेक्नोलॉजी का क्वेश्चन है। तो प्लांट जो है ग्रो किए गए हैं किसके द्वारा, माइक्रो प्रोपेगेशन के द्वारा। तो इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं सोमाक्लोनल्स, ठीक है। ये इम्यूनोलॉजी और बायोटेक्नोलॉजी का मिक्स क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए इसके बाद फिर हम बात करते हैं in human ovary ovulation take place. Ovulation take place कहाँ होता है, ह्यूमन की ओवरी में। तो ये बता ये बताना है। तो देखो अगर हम बात करें ओव्यूलेशन एक से लेके लगभग चौदह दिन तक, और अगर हम मान के चलें किसी फीमेल की जो मेंस्ट्रुअल साइकिल है वो लगभग में मान के चलें तो 28 से 30 दिन की होती है। 28 से 30 दिन लगभग की बात कर रहे हैं, किसी के ऊपर नीचे वो 19-20 हो सकती है। तो 28 अगर लेते हैं तो ये लगभग में मान के चलिए चौदहवें दिन इसका क्या होगा, ओव्यूलेशन होगा। और यहाँ पर एक और बात बता दूं कि ये वाला जो पोस्ट ओव्यूलेटरी फेज जो होता है, यानी ओव्यूलेशन के बाद वाला जो पीरियड होता है, ये कैसा होता है, ये फिक्स्ड होता है, ये फिक्स्ड होगा। अगर यहाँ 28 है तो यहाँ चौदह माइनस कर दो, अगर यहाँ तीस होता तो तीस में से चौदह माइनस करते, यानी कि ये जो है फिक्स होता है फोर्टीन डेज, ठीक है, पीछे से, लेकिन ये फिक्स नहीं होता है, ठीक है, लेकिन एक लगभग में मान के चले तो हाफ डेज में, यानी कि चौदहवें दिन इसका क्या हो जाएगा, ओवुलेशन। तो इसको हम क्या कहेंगे, end of the proliferative phase. जो प्रोलिफरेटिव फेज है यहाँ पर क्या हुआ, ऊसाइट बन रहा है, ऊसाइट का मैच्योरेशन चल रहा होगा, प्राइमरी ऊसाइट, सेकेंडरी ऊसाइट, ठीक है, ग्रेफियन फॉलिकल, उसके बाद वो रप्चर होकर ग्रेफियन फॉलिकल से ओवुलेशन हो जाएगा। तो ये जो है end of the proliferation phase में आपको जो ओवुलेशन है वो देखने को मिलेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, interferons are released by against viral infection, यानी कि किसी वायरल इन्फेक्शन के रिगार्डिंग इंटरफेरॉन <clears throat> कब रिलीज होते हैं। तो आपको बता दूं, जैसे ही वायरल इन्फेक्टेड होस्ट सेल, यानी कि जिस सेल के अंदर वायरस ने अपना इन्फेक्शन कॉज किया है उसी सेल के द्वारा ये इंटरफेरॉन रिलीज होने लगते हैं, ठीक है, जहां पर इस वायरल ने इन्फेक्शन किया हो, तो वायरस इन्फेक्टेड होस्ट सेल, ठीक। चलिए नेक्स्ट है, the partial pressure of oxygen and carbon dioxide, carbon dioxide और ऑक्सीजन का partial pressure in alveoli, alveoli में, एल्वियोलाई कहाँ होता है, लंग्स का जो आखिरी यूनिट पार्ट होता है इसको क्या कहते हैं लंग्स में, इसको कहते हैं एल्वियोलाई, ठीक है। ये यहाँ का पूछ रहे हैं कि ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर क्या होगा, तो आपको बता दूं एनसीईआरटी में ये लाइन बाई लाइन ये चीज़ लिखी हुई है। एक सौ चार एम एम एच जी किसका होगा, ऑक्सीजन का, और चालीस एम एम एच जी किसका होगा, चालीस एम एम एच जी होगा आपका कार्बन डाइऑक्साइड का, ठीक है। क्यों होगा, क्योंकि यहाँ पर जो ऑक्सीजन होगी, ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर यहाँ पर ज़्यादा होगा और इसी के साथ में यहाँ पर क्या लगी होगी, कैपिलरी, और कैपिलरी में जो ब्लड होगा उसमें सी ओ टू का कंसंट्रेशन या पार्शियल प्रेशर ज़्यादा होगा, तो ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर होने की वजह से जो डिफ्यूज़न प्रोसेस है high concentration to low concentration, यानी कि ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट हो जाएगा कहाँ पे, ब्लड में, और यहाँ से जो सी ओ टू होगा वो कहाँ चला जाएगा, इस एल्वियोलाई में। एल्वियोलाई में जाके सी ओ टू बाहर निकल जाएगा लंग्स के थ्रू, माउथ के थ्रू, और ऑक्सीजन कहाँ चली जाएगी, इस ब्लड में आ जाएगी, और ब्लड कैसा हो जाएगा, ऑक्सीजनेटेड, और जिसको हार्ट के द्वारा वेंट्रिकल वाले पोर्शन से, एओर्टा से पूरे शरीर में ऑक्सीजनेटेड ब्लड को सप्लाई कर दिया जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following proteins and their site of synthesis is incorrectly. ये बताना है कि जो प्रोटीन सिंथेसिस की साइट है वो गलत मैच है, ये बताना है। तो देखो A N F gamma, A N F gamma neurohypophysis, देखो न्यूरोहाइपोफाइसिस किसे कहते हैं, ये है पोस्ट पोस्टीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड, ठीक है, पोस्टीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड को कहते हैं न्यूरोहाइपोफाइसिस। तो पोस्टीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड से कोई भी ए एन एफ नाम का कोई भी हार्मोन रिलीज नहीं होता। ये ए एन एफ जो हार्मोन है ये रिलीज होता है आपके हार्ट हार्ट से रिलीज होता है, ठीक है। और ये किससे संबंधित है, ये आपके बीपी के कंट्रोल करने से रिलेटेड है, ठीक है। इसके अलावा अगर आप देखें एल्डोस्टेरॉन एड्रिनल ग्लैंड से निकलता है, सही बात है। रेनिन एंजियोटेंसिन ये जस्टा ग्लोमेरुलस पार्ट जो होता है किडनी में उससे रिलीज होता है, एकदम सही बात है। एंजियोटेंसिनोजन ये कहाँ से रिलीज होता है, लीवर से रिलीज होता है, एकदम सही बात है। ये सारी चीज़ें सही हैं, ठीक है। चलिए इसके बाद फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, Ferguson reflex is initiated by. जो फर्गूसन रिफ्लेक्स क्या कहलाता है, जब फीटस, जब फीटस जो मदर होती है, जब मदर जब डिलीवरी के वक्त जब डिलीवरी कर रही होती है तो उस वक्त फीटस एक हार्मोन या फिर एक इम्पल्स जनरेट करेगा, जिससे कि क्या होगा, वो रिफ्लेक्स की तरह ब्रेन में मैसेज जाएगा न्यूरॉन्स के थ्रू, और वहाँ से एक मैसेज आएगा या फिर हम कहें एक हार्मोन रिलीज होगा जिसको हम ऑक्सीटोसिन कहते हैं। ऑक्सीटोसिन हार्मोन आपको पता ही होगा, ऑक्सीटोसिन हार्मोन न्यूरोहाइपोफाइसिस जो अभी बताया था पोस्टीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड से रिलीज होगा, ठीक है। और यही ऑक्सीटोसिन हार्मोन क्या करेगा, प्रेगनेंसी के वक्त जब डिलीवरी हो रही होगी तो मसल को कॉन्ट्रैक्ट यानी कि मसल को रिलैक्स करके वहाँ डिलीवरी के वक्त उसको हेल्प करेगा। तो फीटस एंड प्लेसेंटा, ठीक है, कहाँ ये फर्गूसन रिफ्लेक्स कहाँ से इनिशिएट होता है, स्टार्ट होता है, फीटस से स्टार्ट होगा, ब्रेन में जाएगा, ब्रेन से मैसेज आएगा और ये वापस कहाँ रिलीज करेगा, ऑक्सीटोसिन को रिलीज कर देगा, ठीक। इसके बाद है next question, in GIFT a mix of eggs and sperm is allowed to fertilize in. देखो जिफ्ट किसे कहते हैं, जिफ्ट समझिए, देखो जिफ्ट एक होता है जिफ्ट, ठीक, और एक होता है जेड आई एफ टी, दोनों में डिफरेंस है, दोनों में डिफरेंस पहले वर्ड का है, तो यहाँ समझिए। इसका मतलब होता है gamete intra fallopian tube trans transferation, ठीक है, और इस जेड का मतलब होता है जाइगोट, ठीक है, इसका मतलब होता है जाइगोट इंट्रा फ्लोपियन ट्रांसफर, और इसका मतलब होता है गैमीट। यानी कि इसमें आप क्या कर रहे हैं, फीमेल की फीमेल की जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है उसकी जो फ्लोपियन ट्यूब है, क्या है ये, इस तरीके से आप फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन जैसे ही अगर आप देखें तो इसमें इस तरीके देखिए, ये यहाँ पर ये ओवरी हो गई। तो जो फीमेल रिप्रोडक्टिव जो ट्रैक्ट है उसमें अगर हम बात करें ये फ्लोपियन ट्यूब की, तो फ्लोपियन ट्यूब में क्या किया जाता है कि एक डिवाइस होती है, उस डिवाइस के द्वारा क्या किया जाता है, यहीं पे एग इंजेक्ट करके डाल दिया जाएगा और यहीं पे स्पर्म इंजेक्ट करके डाल दिया जाएगा। तो इस तरह की जो प्रोसेस है इसको कहते हैं गैमीट इंट्रा फ्लोपियन ट्यूब ट्रांसफ़र, यानी कि फ्लोपियन ट्यूब में आपने एग और स्पर्म को डाल दिया, जिससे कि यहाँ पर क्या होगा, फर्टिलाइजेशन, और यहीं पर बच्चा बड़ा हो जाएगा। और जिफ्ट वाले में जिसमें जेड होता है इसमें क्या किया जाता है, फर्टिलाइज, ऑलरेडी फर्टिलाइज्ड जो एग और स्पर्म आपस में फ्यूज लैब में करा लिए गए होंगे और फर्टिलाइजेशन के बाद जो जाइगोट बनेगा, अब जाइगोट सीधा इस फ्लोपियन ट्यूब में डाल दिया जाएगा, तो इस फिनोमेना को कहते हैं जिफ्ट। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, जिफ्ट। एग और स्पर्म कहाँ डाले जाते हैं, फ्लोपियन ट्यूब में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following incorrectly matched, यानी कि ये बताना है कौन सा गलत मैच है। तो चलिए नीडोब्लास्ट, नीडोब्लास्ट अगर बात करें तो निडेरिया, सीलेंट्रेटा या टीनोफोरा, इनकी बात करें तो इनके पास डिफेंस मैकेनिज्म के तौर पे इनके पास स्टिंग सेल पाई जाती हैं, जिनको निडोसाइट के नाम से भी जानते हैं, तो ये एकदम करेक्ट है। ठीक, इसके बाद फिर हम बात करें रेडुला। रेडुला जो है ये लिख रहे हैं रिप्रोडक्शन के लिए, नहीं, ये अगर रेडुला की बात करें तो ये किस में देखने को मिलेगा, मोलस्कन में। ठीक है, मोलस्का जो एनिमल किंगडम है इसमें क्या देखने को मिलता है, रेडुला। ये टंग लाइक स्ट्रक्चर होता है जो कि फीडिंग के लिए और या कहीं कहीं पर रेस्पिरेटरी के लिए भी रिस्पॉन्सिबल होता है। तो फीडिंग या रेस्पिरेटरी के लिए बिल्कुल टंग लाइक स्ट्रक्चर होता है, उसको रेडुला कहते हैं। ठीक है, तो कहाँ देखने को मिलेगा, ये आपको मोलस्कन में देखने को मिलेगा, जबकि ये कह रहा है रिप्रोडक्शन, तो ये गलत है, यही इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए इसके बाद हम बात करते हैं एफ टू जीनोटाइप। जीनोटाइप की बात कर रहे हैं, genotype ratio for a trait with incomplete dominance. Incomplete dominance जो कि मेंडल, अगर हम मेंडल का देखें तो एक डोमिनेंस, एक इनकम्प्लीट डोमिनेंस, एक था कंप्लीट डोमिनेंस, एक इनकम्प्लीट डोमिनेंस। तो इसका जो रेशियो है वो अगर आपको पता हो तो three ratio one ratio two ratio one आता है। ठीक है, चलिए इसके बाद हम बात करते हैं which of the following plant growth regulator, plant growth regulator is derived of carotenoid. Carotenoid जो है एक केमिकल है, इस कैरोटेनॉइड केमिकल से कौन सा ग्रोथ हार्मोन रेगुलेटर रिलीज होता है, तो ये होता है एब्सिसिक एसिड, ए बी ए। ठीक है, चलिए इसके बाद फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इन ब्रेन, ब्रेन में the respiratory rhythm centre, respiratory centre कहाँ पाया जाता है, तो आपको बता दूं मैंने पहले भी लेक्चर लिए हुए हैं तो वहाँ पर भी बताया है, जो मेडुला ऑब्लंगाटा, ठीक है, जो मेडुला ऑब्लंगाटा होता है आपकी जो ब्रेन होता है, ब्रेन में अगर आप देखें तो अग्र मस्तिष्क, पश्च मस्तिष्क, मतलब fore brain, mid brain, hind brain. तो इसमें जो आप हाइंड ब्रेन देखेंगे उसमें आपको देखने को मिलेगा पॉन्स, या फिर हम उसी के साथ में देखने को मिलता है मेडुला ऑब्लंगाटा। ठीक है, अगर पॉन्स आ जाए या मेडुला ऑब्लंगाटा आ जाए तो ये दोनों रेस्पिरेटरी जो रेस्पिरेशन हो रहा है उसको कंट्रोल करते हैं। चलिए इसके बाद हम बात करते हैं which of the following statement is true regarding bundle sheath. Bundle sheath के रिगार्डिंग कौन सा सही है, तो आपको बता दूं दे हैव दे अच्छा ठीक, देखो अगर आपने फोटोसिंथेसिस में आपने सी फोर साइकिल देखी हो तो सी फोर साइकिल में आप देखते होंगे सी फोर साइकिल में एक सेल होती है मीजोफिल सेल और एक साथ में सेल लगी होती है जिसको हम कहते हैं बंडल सीथ सेल। ठीक है, इनमें डिफरेंस क्या है, जो मीजोफिल सेल होती है इसमें पाया जाता है पेपकेज पेपकेज एंजाइम, ठीक है, पेपकेज एंजाइम पाया जाता है जो कि पीईपी फॉस्फोइनॉल पाइरुवेट को कन्वर्ट कर देता है, ठीक। और अगर हम बंडल सीथ की बात करें तो यहाँ पर कोई भी पेपकेज नामक एंजाइम नहीं पाया जाता, ठीक है। और यहाँ पर आप ऑप्शन देख रहे हैं दे लेक पे पीईपी के कैज पेपकेज, यानी कि इनके पास नहीं पाया जाता पेपकेज एंजाइम, यानी कि फॉस्फोइनॉल पाइरुवेट एंजाइम नहीं पाया जाता, ये सही है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है the E coli cloning vector P B R three twenty two has antibiotic resistance gene. ये बायोटेक्नोलॉजी का क्वेश्चन है। अगर आप P B R three twenty two antibiotic resistance genes को देखेंगे तो उसमें आपको देखने को मिल जाएगा टेट्रासाइक्लिन और एम्पीसिलिन रेजिस्टेंस जीन आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। चलिए इसके बाद बात करते हैं which of the following plant structure is diploid. इनमें से कौन सा प्लांट स्ट्रक्चर डिप्लॉइड है? तो प्रोटोनीमा नहीं है, थैलस नहीं है, प्रोथैलस नहीं है। जो स्ट्रोबिलस, स्ट्रोबिलस क्या है? अगर आप टेरिडोफाइटा में देखें तो कुछ इस तरीके से आपको स्ट्रोबिलस यहाँ पर लीफ ऐसे लगी होती हैं और माइक्रोस्पोरेंजिया और मेगास्पोरेंजिया यहाँ पर लगे होंगे, मेगास्पोरेंजिया यहाँ होते हैं माइक्रोस्पोरेंजिया, ठीक है। तो ये इस, इस तरह का जो कोन शेप स्ट्रक्चर होता है इसको स्ट्रोबिलस कहते हैं। ये कैसा होता है आपका डिप्लॉइड। चलिए इसके बाद फिर हम नेक्स्ट बात करते हैं which of the following is a jawless, यानी कि जबड़े नहीं पाए जाते, jawless sea animal devoid of scale, devoid of scale. ऐसे कौन से जॉलेस सी एनिमल हैं जिनके पास स्केल नहीं पाए जाते? तो आपको बता दूं पेट्रोमाइजोन, आप याद रखिएगा ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पेट्रोमाइजोन, ठीक। इसके बाद फिर which of the following is not located toward the stroma, इनमें से कौन सा है जो कि लोकेटेड नहीं होता है स्ट्रोमा की side of the thylakoid membrane. अच्छा, थैलेकॉइड मेम्ब्रेन कहाँ होती है? ये माइटोकॉन्ड्रिया है मान लीजिए, माइटोकॉन्ड्रिया में, अच्छा सॉरी थैलेकॉइड की बात कर रहा है तो ये बात कर रहा है किसकी, ये बात हो रही है यहाँ पर क्लोरोप्लास्ट की। तो क्लोरोप्लास्ट बना लेते हैं, चलिए ये क्लोरोप्लास्ट है और क्लोरोप्लास्ट में अगर हम देखें तो कुछ इस तरीके से आपको एक स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा जिसको हम क्या कहते हैं, थैलेकॉइड। और इस थैलेकॉइड वाले स्ट्रक्चर में ये जो है ये है थैलेकॉइड मेम्ब्रेन, ठीक है। और ये जो क्लोरोप्लास्ट है ये कैसा होता है, डबल मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर इस तरीके से, ठीक है। और यहाँ पर ये वाला जो पार्ट है, यहाँ पर मैं ब्लैक डॉट बना रहा हूँ, ये वाला स्ट्रोमा वाला पार्ट है और ये जो स्पेस दिखा रहा दिखाई दे रहा है ये ल्यूमेन है, स्पेस है, ठीक है। तो ये पूछ रहा है कि स्ट्रोमा के साइड नहीं होता है, तो अगर मैं आपको बताऊं यहाँ पर एटीपीएज प्रोटॉन सिस्टम पाया जाता है, ठीक है। तो इसका जो डायरेक्शन होता है वो कहाँ होता है, अगर हम देखें तो एटीपी का जो फॉर्मेशन होगा वो कहाँ होगा, इस स्ट्रोमा के साइड होगा। और इस ल्यूमेन में जो होता है एसिडिक एनवायरनमेंट होने की वजह से प्रोटॉन पंप यहाँ लगा होता है और प्रोटॉन कहाँ चला जाता है, इस स्ट्रोमा वाले भाग में चला जाता है, ठीक है। और ये वाला जो पार्ट दिख रहा है इसको कहते हैं हम स्पेस वाला पार्ट। तो ये कह रहे हैं नॉट, तो ये यहाँ पे लिखा हुआ एफ जीरो पार्ट और A T P as of A T P. अच्छा देखो एफ वन पार्टिकल कहाँ लगा होता है, देखो इसी इसी चीज़ को मैं इधर बना रहा हूँ ताकि आपको बेटर समझ आए। ये इस तरीके से समझ लीजिए, यहाँ पर एक पार्ट लगा होता है एफ जीरो पार्ट और एक इस तरीके से जो पार्ट लगा होता है इसको कहते हैं एफ वन और इसको कहते हैं एफ जीरो पार्ट। तो एफ जीरो पार्ट तो बीच में है, ये इस साइड कौन है, एफ वन वाला है, ना कि एफ जीरो वाला, ठीक है। तो ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, the type of placentation in China rose. गुड़हल में ये पूछ रहा है कि कौन सा प्लेसेंटेशन पाया जाता है, तो एक्साइल प्लेसेंटेशन देखने को मिलेगा। Flowering condition that prevents geitonogamy. Geitonogamy क्या कहलाता है, तो जिटेनोगेमी क्या कहलाता है, एक ही प्लांट में, सेम प्लांट में क्या हो, एक फ्लावर, एक फ्लावर, एक फ्लावर ये है और इसी के दूसरे ब्रांच में एक फ्लावर ये है, और जब इसका जो मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट का जो अगर हम बात करें इसके पॉलन ग्रेन की, तो ये कहाँ चला जाए, इसी प्लांट के दूसरे ब्रांच के फ्लावर में चला जाए, तो इसको कहते हैं जिटेनोगेमी। और अगर इसको हमें रोकना है, ये लिखा हुआ है प्रिवेंट जिटेनोगेमी, जिटेनोगेमी अगर रोकना है तो क्या करोगे, डायोसी। डायोसी का मतलब होता है, एक होता है मोनोएशियस, ठीक है, एक होता है मोनो मोनोएसियस। मोनोएसियस का मतलब होता है सेम प्लांट में मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन प्रेजेंट हो, और डायोसियस का मतलब होता है एक प्लांट में मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन और दूसरे प्लांट में किसी दूसरे प्लांट में कौन सा होगा, फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन। तो जिटेनोगेमी से अगर बचना है तो सेम प्लांट नहीं होना चाहिए, अलग अलग होना चाहिए। एक प्लांट में मेल के रिप्रोडक्टिव ऑर्गन हो और दूसरे वाले में फीमेल के हो, तो सिंपल सी बात है, डायोसियस हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, during cellular respiration, cellular respiration के वक्त the energy required to generate proton gradient derived. अच्छा, प्रोटॉन ग्रेडियंट डेराइव्ड कहाँ से हो रहा है, एनर्जी uh, जो ड्यूरिंग सेलुलर रेस्पिरेशन के द्वारा। देखो सेलुलर रेस्पिरेशन अगर आप देखेंगे तो आपको तीन चीज़ें दे, देखना पड़ती हैं उसमें। एक तो आप देखेंगे ग्लाइकोलाइसिस, उसके बाद फिर चलेगी क्रेब साइकिल, क्रेब साइकिल के बाद फिर चलेगी वहाँ पर E T S, electron transport system, जिसको ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन के नाम से भी जानते हैं। तो आपको बता दूं जो ऑक्सीडेशन रिडक्शन जो रिएक्शन है इसमें क्या होगा, सी ओ टू रिलीज होगी, ऑक्सीजन का यूज होगा, ठीक है। और इसी के द्वारा ही क्या होगा, प्रोटॉन ग्रेडियंट जनरेट करेगा एक प्रोटॉन मोटिव फोर्स, जिससे कि क्या होगा, प्रोटॉन अंदर की तरफ जाएगा, जिससे कि एटीपी का जनरेशन होगा, ठीक है। चलिए इसके बाद फिर बात करते हैं which of the following statement is not true. इनमें से कौन सा ट्रू नहीं है, गलत बताना है कौन सा गलत है। तो यहाँ देखिए the human genome contain three one six four million nucleotide, नहीं ये chromosome one has most gene, नहीं ऐसा कुछ नहीं है। Less than two percent of genome codes for protein, नहीं ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पे लिख रहे हैं almost ninety percent, ninety percent of nucleotide base are exactly same in all people. अच्छा नॉट पूछ रहा है, अच्छा ओके ओके ठीक है ठीक है ठीक है। देखो यहाँ पर ये बात कुछ अटपटी सी नहीं लग रही, ये कह रहे हैं ऑलमोस्ट लगभग 90% of nucleotide base are exactly same in all people, नहीं ऐसा कुछ नहीं है। अगर सेम होते तो क्या डाइवर्सिटी देखने को मिलती? इतने सारे जो ह्यूमन हैं पूरे वर्ल्ड में, इतनी पॉपुलेशन है, सब में इतनी डाइवर्सिटी आपको देखने को मिल जाएगी, इतनी सारी डाइवर्सिटी देखने को मिल जाएगी। तो इसका कारण क्या है, उनके जीन्स कैसे होंगे, एग्जैक्टली सेम नहीं हो सकते, ठीक है। तो ये इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि नॉट ट्रू पूछा है। नेक्स्ट है in angiosperm male and female gametophyte respectively. अच्छा मेल फीमेल गैमेटोफाइट बताना है एंजियोस्पर्म में। अच्छा तो मेल क्या हो गया, पॉलन ग्रेन हो गया, फीमेल क्या हो गया, एम्ब्रियोसैक हो गया, simple. Oldest known man like primate fossil, primate fossil कौन है, रामापिथेकस, ठीक है। तो ह्यूमन एवोल्यूशन जब भी पढ़ेंगे आप तो उसमें आपको देखने को मिलेगा Ramapithecus. The volume of air that will remains in lungs after normal expiration is termed as. देखो नॉर्मल एक्सपायरेशन में जितना हम एक्सपायर करते हैं उसको कहते हैं टाइडल वॉल्यूम, ठीक है, या फिर जितना हम इनहेल करते हैं उसको कहते हैं टाइडल वॉल्यूम। और जब हम फोर्सफुली भी बाहर एक्सपायर कर देते हैं, इसके बावजूद भी हमारे लंग्स में कुछ वॉल्यूम आपको एयर आपके लंग्स में रह जाती है, आपकी डेथ होने के बाद भी वो आपके लंग्स में रह जाती है, उसको हम क्या कहते हैं, फंक्शनल रेजिडुअल वॉल्यूम, ठीक है। क्या कहते हैं, फंक्शनल रेजिडुअल वॉल्यूम, या एस को कहते हैं एफ आर सी, ठीक। इसके बाद हम बात करें National Institute of Botanical Research is located at, कहाँ होता है ये, लखनऊ में है। इसके बाद बात करें small nuclear RNAs are essential for post translational splicing. देखो जब स्प्लाइसिंग की बात होगी तो स्प्लाइसिंग में अगर आप देखेंगे तो S N O R N A ये आपको स्प्लाइसिंग में देखने को मिलेगा, जो कि क्या करता है, स्प्लाइसिंग में हेल्प करता है, ठीक, जो कि किसका बना होता है, स्मॉल न्यूक्लियर आरएनए का।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The sequence of RNA transcribed from DNA, एक डीएनए से ट्रांसक्राइब किया गया है with the coding sequence, the coding strand as A T. अच्छा, यहाँ देखिए डीएनए से आरएनए बनने की प्रोसेस को कहते हैं ट्रांसक्रिप्शन, और जब ट्रांसक्रिप्शन होगा तो अगर आपको दिखाएं ये इस तरीके से, ये मैंने बना दिया एक डीएनए का सीक्वेंस, और डीएनए में यहाँ पर जो सीक्वेंस यानी कि जो न्यूक्लियोटाइड होंगे वो उसके अपोजिट वाले इस साइड होंगे। तो ये कोडिंग सीक्वेंस है, ये एंटी कोडोन सीक्वेंस है। तो यहाँ से क्या निकलेगा, क्या बन के ये एमआरएनए निकलेगा, ये क्या निकलेगा, एमआरएनए। तो यहाँ सीक्वेंस जो बता रहा है ये किसका सीक्वेंस है, ये इसका सीक्वेंस है, ठीक है। तो ये कोडिंग सीक्वेंस है, तो सेम इसी का ही अगर आप समझ पाएँ, यहाँ जो होगा वही चीज़ छप के आएगा आरएनए में, लेकिन सिर्फ अंतर होगा तो अंतर किसका होगा, सिर्फ थाइमिन की जगह पे आरएनए में क्या पाया जाता है, यूरासिल। तो यहाँ देख लीजिए ए और टी की जगह पे क्या आ जाएगा, यू यू, फिर सी की जगह सी साइटोसिन, और ग्वानिन की जगह ग्वानिन, और साइटोसिन की जगह साइटोसिन, और एडेनिन की जगह पे एडेनिन, और यूरासिल जो है किसकी जगह पे आ गया, थाइमिन की जगह। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, यही हो जाएगा पहला वाला। चलिए इसके बाद बात करते हैं which of the following statement incorrect regarding smoking. Smoking के रिगार्डिंग कौन सा इनकरेक्ट है? तो ऑब्वियस सी बात है, देखो यहाँ पर ये बाहिया सी बात लिखी हुई है, it is non addictive. Obvious सी बात है, सबको पता है स्मोकिंग कैसे है, एडिक्टिव है, गलत लिखा हुआ है। Which of the following animal species will have comparatively higher number of juxta medullary nephron. तो अगर हम किडनी में बात करें तो जस्टा मेडुलरी जो नेफ्रॉन होते हैं, यानी जो मेडुला जो किडनी होती है, किडनी में दो किडनी में दो पार्ट होते हैं, जो बाहर की तरफ वाला पार्ट होता है उसको कॉर्टेक्स कहते हैं, अंदर की तरफ वाला जो पार्ट होता है उसको मेडुला कहते हैं। तो जो मेडुला वाले रीजन में जो नेफ्रॉन में जो नेफ्रॉन्स पाए जाते हैं उनकी संख्या ज़्यादा होती है, और उनकी संख्या ज़्यादा होने की वजह से क्या होता है, इनकी किडनी में वाटर को एब्जॉर्ब करने की या फिर वाटर को ज़्यादा से ज़्यादा अपने ब्लड में एब्जॉर्ब करने की जो क्षमता होती है या फिर फिल्टर करने की जो क्षमता होती है वो ज़्यादा हो जाती है। इसीलिए जो कैमल होते हैं उनको हम अगर देखें तो रेगिस्तान वाले एरिए में रहते हैं, कई दिनों तक, कई महीनों तक अगर ये पानी ना पिए तब भी ये कैसे रहते हैं, बिना पानी के बने रहते हैं, क्योंकि इनमें क्या है, वाटर को ज़्यादा से ज़्यादा किडनी के द्वारा फिल्टर करके अपने ब्लड में स्टोर कर लेना या एब्जॉर्ब करने की कैपेसिटी होती है, क्योंकि इनके जो नेफ्रॉन होते हैं वो कहाँ पाए जाते हैं, जस्टा मेडुलरी वाले यानी कि मेडुला वाले पार्ट में। अगला है chemical synthesis of oligonucleotide was initially done by, किसने किया था, ये किया था हरगोविंद खुराना ने। तो आपको पता होगा इनको इसके लिए नोबेल प्राइज़ भी मिला था। Which of the following plant seed has remnants of nucellus, तो ये आपको देखने को मिलेगा ब्लैक पेपर में, ठीक है, काली मिर्च में। चलिए इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following incorrectly matched, इनमें से कौन सा गलत मैच है। तो यहाँ देखिए कंपाउंड एपिथेलियल एपिथेलियल जो टिश्यू है वो स्किन में पाया जाता है, सही बात है, करेक्ट है। स्क्वैमस एपिथेलियल टिश्यू कहाँ मिलेगा? ब्लड में मिलेगा, ये भी करेक्ट है। कॉलमनर एपिथेलियल जो टिश्यू है वो कहाँ मिलेगा? सेलेबरी ग्लैंड में, ये भी सही है। Ciliated epithelial air sac of lungs, देखो लंग्स में अगर हम बात करें ट्रैकिया की, ट्रैकिया ये हो गई ब्रोंकाई और ये जो है लंग्स, इस लंग्स के आखिरी वाले भाग की अगर हम यूनिट वाले भाग की बात करें तो यहाँ पर क्या पाए जाते हैं? एल्वियोलाई, और यही एल्वियोलाई को हम एयर सैक के नाम से भी जानते हैं। तो ये एल्वियोलाई यानी एयर सैक में कोई सीलिएटेड एपिथेलियल सेल नहीं मिलेगी, यहाँ पर नहीं होते, ये आपको देखने को मिलेंगे कहाँ पर? ट्रैकिया वाले, रेस्पिरेटरी जो ट्रैकिया वाला पार्ट है, ब्रोंकाई वाले पार्ट में भी आपको देखने को मिल जाएंगे, ना कि एयर सैक में, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा आपका गलत हो जाएगा, यही बताना था। नेक्स्ट है the chemical substance that causes chills, ठंड और high fever in malaria. Malaria का अगर आप डायग्राम देखेंगे तो आपको ठंड और ठंड लगना और हाई फीवर कब स्टार्ट होता है? जब वो मीरोजोइट डिवाइड करके जो आरबीसी होती हैं उनमें से हीमोजोइन केमिकल रिलीज होता है जो कि टॉक्सिक की तरह बिहेव करता है, और तुरंत ही उसके बाद ही हमें क्या देखने को मिलता है, उस व्यक्ति में ठंड लगेगी और हाई फीवर आ जाएगा। तो वो कौन है? हीमोजोइन, ठीक है। नेक्स्ट है antibiotic penicillin is obtained from Penicillium notatum which is, तो ये मोल्ड से निकाला जाता है, ठीक है, मोल्ड से। Meandrina is also known as, ये क्या है? एक पोरीफेरन है जिसको हम ब्रेन कोरल के नाम से जानते हैं, ठीक है। ये पोरीफेरन्स है, ये स्पॉन्ज की कैटेगरी वाला है। इसको हम नेक्स्ट देखेंगे, sickle cell anaemia is caused by single base substitution, यानी ये मिसमैच का एक एग्जाम्पल भी है जिसमें आपको देखने को मिलेगा ये चेंज हो जाता है किससे, एडेनिन यू यानी कि यूरासिल से। नेक्स्ट है what will be the chromosome number in meiocyte of maize, यानी कि मक्के के मियोसाइट में if its gamete has ten chromosome, अगर टेन क्रोमोसोम है उसके मियोसाइट में तो ये बताना है gamete has ten chromosome, chromosome what will be the number of meiocyte. अच्छा मियोसाइट में क्रोमोसोम का नंबर बताना है जबकि उसके गैमीट कितने हैं, टेन है, तो दुगने हो जाएंगे, ठीक है, क्योंकि वहाँ पर क्या हो जाएगा, क्रोमोसोम के जो स्ट्रक्चर होंगे वो किस तरीके से हो जाएंगे, जैसे ही वो डिवाइड करेगा, डिवाइड करने के बाद ये इस तरीके से क्रोमोसोम कैसे हो जाएंगे, डबल हो जाएंगे, ठीक है। चलिए, which of the following minerals is required for splitting water liberate liberate oxygen. अच्छा, आपको मैंने जो फोटोसिंथेसिस वाला चैप्टर पढ़ाया था उसमें बताया था कि जो लाइट रिएक्शन होती है, लाइट रिएक्शन में अगर आप देखें तो वाटर स्प्लिटिंग कॉम्प्लेक्स लगा हुआ मिलता है। उसमें क्या होता है, वाटर स्प्लिटिंग होता है और वहीं से ऑक्सीजन रिलीज होती है। तो वहाँ पर एक कोफैक्टर लगा होता है जिसको हम क्या कहते हैं, मैग्नीज, ना कि मैग्नीशियम, ठीक है, याद रखिएगा मैग्नीज होता है जो कि वाटर स्प्लिटिंग कॉम्प्लेक्स में कोफैक्टर की तरह काम करता है, ना कि मैग्नीशियम। मैग्नीशियम कहाँ देखने को मिलेगा, क्लोरोफिल में। चलिए नेक्स्ट है the largest reservoir of carbon dioxide. Carbon dioxide का लार्जेस्ट रिजर्वायर कौन है, ओसीन, समुद्र, ठीक है।
ट्रांसजेनिक काउ रोजी, एक ट्रांसजेनिक काउ यानी कि बायोटेक्नोलॉजी की मदद से एक काउ बनाई गई थी। इसका यूज किया गया था किसके लिए? Production of nutritionally enriched milk. इन्होंने क्या किया था कि आ, कुछ बच्चे ऐसे पैदा हुए जिनकी माँ पैदा होते ही मर गई, तो उस बच्चे के लिए वो जो फर्स्ट जो मिल्क होता है माँ का वो बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि उसको कहते हैं कोलोस्ट्रम। कोलोस्ट्रम यानी कि कुछ आवश्यक एंटीबॉडीज़ उसमें आती हैं और वही एंटीबॉडी वाला जो दूध होता है, मिल्क होता है, वो उसके लिए काफ़ी पौष्टिक होता है और ज़रूरी भी होता है। तो उसको इन लोगों ने क्या किया, एक ट्रांसजेनिक काउ बनाई, उसमें ऐसे जीन डाल दिए जिससे कि उनमें वो वही वाला जो प्रोटीन है वो उसमें मिल के आ जाए, यानी कि उसमें जो गाय है वो वैसा मिल्क प्रोड्यूस करे जो उस बच्चे के लिए चाहिए है। तो वो कौन सा है? Production of nutritionally enriched milk वाली काउ बनाई थी। नेक्स्ट है Casparian strip help. Casparian strip help करती है, तो कैस्पेरियन जो स्ट्रिप होती है वो आपके एंडोडर्मिस वाले भाग में, एंडोडर्मिस वाले भाग में लगी हुई होती है। ये कैसी होती है? वैक्सी सब्सटेंस होती है और ये क्या करती है? Development of root pressure, root में एक प्रेशर जनरेट करने का काम करती है। ठीक है, which of the following animal species is unisexual, इनमें से कौन सा यूनिसेक्सुअल? यूनिसेक्सुअल का मतलब होता है कि एक इंडिविजुअल में या तो मेल हो या फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन पाया जाए, जैसे कि ह्यूमन। ह्यूमन कैसा है? यूनिसेक्सुअल। ठीक है, और जब अगर बात करें हम बाइसेक्सुअल की, बाइसेक्सुअल का मतलब होता है एक ही इंडिविजुअल में मेल एंड फीमेल दोनों ही रिप्रोडक्टिव ऑर्गन प्रेजेंट हो, यानी कि वो कैसा हो? हर्माफ्रोडाइट। ठीक है, तो यहाँ पर पूछा क्या है? यूनिसेक्सुअल का। तो अगर बात करें कॉकरोच की, तो कॉकरोच कैसे होते हैं? यूनिसेक्सुअल। जबकि बाइसेक्सुअल की बात करें तो अर्थवर्म, केंचुआ भी बाइसेक्सुअल है, स्पॉन्ज बाइसेक्सुअल और टैपवर्म भी बाइसेक्सुअल है। नेक्स्ट है Himgiri is a hybridised variety of wheat. Wheat की ये हाइब्रिडाइज्ड हाइब्रिडाइज करके इसको बनाया गया था बायोटेक्नोलॉजी की मदद से। वीट दैट रेजिस्टेंट टू, ये रेजिस्टेंस था किसके? लीफ एंड स्ट्राइप रस्ट, एक रस्ट डिजीज था, उससे ये परेशान हो गए थे, तब जाके एक ऐसा गेहूं की फसल तैयार की गई थी जिसका नाम था हिमगिरी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है secretion of seminal vesicle are released into, किस में रिलीज होती है? तो वासा डिफरेंशिया, टेस्टिस में देखेंगे अगर आप। What percentage of power is captured by plant, तो दो से दस परसेंट पाया जाता है। नेक्स्ट है the micro organism use bio fertiliser. Bio fertiliser के तौर पर किसको यूज़ किया जाता है? ये है आपका नॉस्टॉक और एनाबीना। ये क्या करते हैं? नाइट्रोजन फिक्सेशन करते हैं, इसलिए ये बायो फर्टिलाइजर की तरह काम करते हैं क्योंकि ये नाइट्रोजन रिलीज करते हैं जो कि पौधों के लिए काफ़ी आवश्यक होती है। नेक्स्ट है appendix is vestigial organ which arise from. तो जो अगर आप लार्ज इंटेस्टाइन को अगर आप देखें, लार्ज इंटेस्टाइन में कुछ इस तरीके से यहाँ आप देख पा रहे होंगे ये यहाँ पर ये जो आपको स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है इसको कहते हैं अपेंडिक्स, ठीक है। और ये कहाँ पाया जाता है, ये वाला जो पार्ट है ये आपका कहाँ का पार्ट है, ये सीकम वाला पार्ट है, लार्ज इंटेस्टाइन का एक पार्ट है, ठीक है। तो चलिए इसी तरीके से अगर आप लेक्चर चाहते हैं तो लाइक करें और सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों।